हेलो फ्रेंड, आप लोगोंने तो हॉलिवूट के फिल्मों में बहुत ही बड़े विसालकाय जानवर देखे ही होंगे, जो कि हमारे बरतमान समय के जीवों से काफी विसालकाय होते हैं, और उन फिल्मों में दिखाये जाने वाले पेड़ पौधे भी आज की तुल्ला में का अब तक है ही नहीं लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि ये जीव कोई कल्पना मातर नहीं है बलकि आज से हजारों साल पहले ये दैत्यकार और विसालकाय जीव ही हमारी धर्ती पर राज किया करते थे आज से लगभग 300 million words पहले धर्ती पर आज के 21% oxygen की तुल्ला में ये 30% हुआ करती थी जिसकी वज़े से उस समय के जीव और बेंड़ पौधे आज की तुल्ला में काफे विसालकाय और भयानक हुआ करते थे तो दोस्तों क्या होगा अगर हमारी पृत्वी की 21% oxygen की मात्रा किसी कारण वस डबल हो जाए यानि की 42% तो इसका हमारे सरीर और इस धर्ती पर रह रहे जीव जन्तूओ और पेड़ पौधों पर क्या असर होगा हेलो फ्रेंड मैं हूँ रोहित आपका दोस्त और इस चैनल का होस्त तो चलिए वीडियो को हम सुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐक 1% अन्य गैसों से मिलकर हमारा ये अट्मोस्फियर बना है पर इन सभी गैसों में ऑक्सीजन सबसे महत्पूर्ण है क्योंकि इसी की वज़े से हमारी धरती पर जीवन संभव है और अगर हमारी धरती से ऑक्सीजन केवल 5 सेकेंड के लिए हट जाए तो इस धरती पर जीवन का नामों निसान मिठ जाएगा हमारी धरती पर बने गगन चुम में इमारते कुछ मिंटों में ही धेर हो जाएगी क्योंकि ऑक्सीजन की कमी के कारण कॉंक्रीट का बाइंडिंग नेचर खतम हो जाएगा धरती पर आग जलाना नामुम्किन हो जाएगा लेकिन अगर यही अक्सीजन की मात्रा 21% से बरकर 42% हो जाए तो हमारी प्रित्वी पर कुछ बड़े ही रोचक बदलाव होंगे जिनका प्रभाव हमारे सरीर और धरती पर रह रहे हैं जीव जन्तूपर भी होगा जहां इस धरती पर रह रहे हैं छोटे बड़े कीडे जैसे की कौक्रोच या प्रफिर मक्हिया इनका साइस 2-3 गुना बड़ा हो जाएगा मतलब एक चुहा खरगोश के साइस का हो जाएगा और खरगोश किसी कुट्य का साइस का हो जाएगा और ये क्रम इसी तरह से चलता रहेगा बटमान समय के पेड़ पोधे किसी गगन-चुम्बी इमारतों जैस से हो जाएंगे बात करें अगर हमारे सरीर की तो हमारे सरीर में रोग प्रतिरोधक्षमता बढ़ जाएगी जिससे हम बड़े बड़े रोगों को आसानी से हरा पाएंगे हमारा सरीर का कद दो से तीन गुना बढ़ा हो जाएगा और हम किसी फिल्म के सूपर हीरो की तरह हो जा दर असल हमारे शरीर की उरजा का 90 परशेंट भाग ऑक्सीजन से ही आता है और बाकी का हमारे भोजन और पानी से हमें मिलता है तो ऑक्सीजन की मातरा बढ़ने पर हमारा दिमाग भी बरतमान समय से काफी तेज काम करेगा और हम बड़े से बड़े निर्डयें बहुत ही आसान नहीं है क्यूंकि oxygen की मात्रा बढ़ने से बहुत सरे side effect भी होंगे जैसे कि हमारे सरीर में ज़्यादा oxygen की मात्रा से हमें long trunk बिमारिया भी हो सकती हैं जैसे कि cancer या फिर heart से जुड़े हुए बिमारी हमारे सरीर में molecules होते हैं जिनके पास electrons pair में होते हैं सरीर में ज़्यादा oxygen होने के कारण free radicals बनने लगती हैं जिने unstable molecules भी कहते हैं और इनके पास एक electron की कमी के कारण ये free radical बनाते हैं जो हमारे सरीर के लिए बहुत हानिकारक होता है ये free radicals हमारे सरीर के long tongue बिमारियों का एक बहुत बड़ा कारण होता है हमारे सरीर के lungs, retina और डेने तक को ये free radicals खराब कर सकते हैं और यही नहीं जितना ज़्यादा oxygen हमारे सरीर में होगा उतने ही free radicals बनेंगे और ये free radicals हमारी उम्र बढ़ाने की भी छमता ड़कते हैं य क्या अभी भी आप सूपर हीरो बनना चाहते हैं या फिर हमारे normal life ही सही है मुझे comment box में आप जरूर बटाएं ज़्यादा oxygen होने के कारण हमारे environment में भी काफी बदला होंगे ज़्यादा oxygen होने के चलते सूरी की गर्मी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी जिससे हमारे पें environment में अधिक होने के कारण आपको आए दिन कहीं न कहीं आग लगने की भी news मिलती रहेगी oxygen के चलते ही धरती पर आग जलाना मुम्किन है तो वही इसकी बढ़ी मात्रा आग को बुझाने में काफी तकलीफ दे होगी इसके अलावा भी छोटी बढ़ी और भी तकलीफे हमें सोचे तो oxygen की मात्रा बढ़ने से हमारी प्रित्वी पर फाएदा से ज़्यादा हमें नुक्सान ही होगा यह हमारे सरीर को ज्यादा हिस्ट पूस्ट और ज्यादा अक्टिव जरूर बनाएगा लेकिन इससे हमारे environment पे बहुत ही नुक्सान होगा और हो सकता है oxygen की मात्रा गढ़ेगी बलकि इसकी मात्रा घटने के ज़्यादा चांसेज है तो आपका इस विशह में क्या कहना है मुझे आप कमेंड बॉक्स में जरूर बताए तो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें क्योंकि आपक है किसी और इंट्रेस्टिंग और इन्फोमेटिव नेक्स्ट विडियो में तब तक अपना ख्याल रखिए मैं रोहीत लेता हूँ आपसे इजाजत